हाँ जी, very very good evening to all of you. तो मैथमेटिक्स टू फाइनेंस में आज जिस हम टॉपिक को डिस्कस करने जा रहे हैं, टॉपिक हमारा है प्रेजेंट वैल्यू। इससे पहले हम अपने कुछ टॉपिक को ऑलरेडी कवर कर चुके हैं, लेकिन आइए बात करते हैं हम पहले आज के टॉपिक पे। तो प्रेजेंट वैल्यू, सबसे पहला क्वेश्चन तो यही आता है एक स्टूडेंट के माइंड में कि सर प्रेजेंट वैल्यू क्या है या फिर फ्यूचर वैल्यू क्या है। उसके बाद इसके फॉर्मूले पर हम आएंगे, उसके बाद देखेंगे क्वेश्चंस किस तरीके से पूछे जाते हैं, फिर हम देखेंगे इसका सॉल्यूशन कैसे होगा। ठीक है, आइए पहले समझते हैं प्रेजेंट वैल्यू क्या है। तो जी प्रेजेंट वैल्यू क्या है? Present value, dear present value का एक एग्जांपल लेते हैं। मान लीजिए कोई एक आर्टिकल है, एक एग्जांपल से मैं समझाने की कोशिश कर रहा हूं। कोई एक आर्टिकल है, ठीक है, और ये आर्टिकल थाउजेंड रुपीज का है, और हर साल क्या होता है, हर साल इसमें टेन परसेंट का इसके प्राइस में इंक्रीमेंट हो जाता है, इंक्रीज हो जाता है। क्लियर है? तो तीन साल तक ऐसा इंक्रीमेंट देखने को मिलता है। तो आइए देखते हैं क्या होगा। सबसे पहले अगर आप इसमें फर्स्ट ईयर के एंड में, अगर आप फर्स्ट ईयर की बात करें, अगर आपका टेन परसेंट का इंक्रीमेंट हो गया तो टेन परसेंट का आपका इंक्रीमेंट ये बताएगा कि जो हजार की चीज थी उसमें इंक्रीमेंट कितने का हो गया, उसमें इंक्रीमेंट सौ का हो गया। अब वही चीज नेक्स्ट ईयर एक बार इंक्रीमेंट होने के बाद सेम आपके लिए हंड्रेड का इंक्रीमेंट होगा तो वो ग्यारह सौ का हो जाएगा। क्लियर है? तो कोई चीज हजार रुपए की है और इस पे दस परसेंट का हर साल इंक्रीमेंट होता है तो तीन साल बाद वैल्यू कितनी हो जाएगी, मैं इस सवाल को पहले देख रहा हूं। Then उसके बाद देखते हैं नेक्स्ट टाइम फिर से इस पे टेन परसेंट का इंक्रीमेंट होगा, क्योंकि तीन साल होगा तो तीन बार होगा, और टेन परसेंट के इंक्रीमेंट के बाद आप देखेंगे कि यहां से टेन परसेंट का इंक्रीमेंट होगा तो यहां से आपका कितना हो जाएगा, एक सौ दस का इंक्रीमेंट होगा, और यही चीज आपकी कितनी हो जाएगी, बारह सौ दस की हो जाएगी। क्लियर है? और फिर यही फिगर आपका आप आगे चल के देखते हैं कि दोबारा क्या होगा आपका, दोबारा आपका टेन परसेंट का इंक्रीमेंट हो जाएगा, then ten percent का इंक्रीमेंट होगा तो अब यहां पर आपका इंक्रीमेंट जो है बेसिकली वो कितने का होने वाला है, दस परसेंट एक सौ इक्कीस होगा, तो आपके पास में ये तेरह सौ इकतीस का हो जाएगा। क्लियर है जी? तो एक हजार रुपए का एक सामान था, हर साल दस परसेंट इंक्रीमेंट हुआ और दस परसेंट के इंक्रीमेंट के साथ ये तीन साल बाद कितने का हो जाएगा। तो बेटा ये तेरह सौ इकतीस है ना, इसको हम बोलेंगे फ्यूचर वैल्यू। तेरह सौ इकतीस को ही हम क्या बोलेंगे, फ्यूचर वैल्यू।
पहले आपको समझ में आया फ्यूचर वैल्यू क्या होता है कि कोई चीज आज इस उसकी प्राइस है या ये उसका वर्थ है और इंक्रीमेंट होने के बाद वो आगे चल करके कितने का हो जाएगा। फ्यूचर की बात करेंगे तो फ्यूचर वैल्यू होता है। जैसे कि कंपाउंड इंटरेस्ट के अंदर आपने देखा, जो पीछे टॉपिक पढ़ा, तो कंपाउंड इंटरेस्ट में चल क्या रहा था कि कोई पैसा आप बैंक में रख रहे थे प्रिंसिपल, और उस प्रिंसिपल पे आपको इंटरेस्ट मिल रहा था, तो तीन साल बाद वो पैसा आपका कितना हो जाएगा या चार साल बाद वो पैसा कितना हो जाएगा। तो इससे पहले जो हमने सीखा था वो फ्यूचर वैल्यू निकालना सीखा था, लेकिन मेरा आज का टॉपिक क्या है, प्रेजेंट वैल्यू। तो इसमें मैं एक क्वेश्चन बनाता हूं, एक क्वेश्चन जरा सुनिएगा पहले। कोई एक आर्टिकल है, समझिए जरा इस चीज को, कोई एक आर्टिकल है, सेम क्वेश्चन है, कोई एक आर्टिकल है, पता नहीं कितने का है, लेकिन हर साल दस परसेंट का इंक्रीमेंट हुआ और तीन साल बाद जाकर के वो तेरह सौ इकतीस का हो गया। तो बताइए इंक्रीमेंट से पहले वो कितने का था। क्लियर है? तो ये आप तीन साल बाद तेरह सौ इकतीस का हो गए, तो फ्यूचर वैल्यू है तेरह सौ इकतीस। बताइए वो इनिशियली कितने का था, इंक्रीमेंट से पहले कितने का था, इसी को हम क्या बोलते हैं, प्रेजेंट वैल्यू। आप बोलेंगे हजार रुपए का था, तो ये आप जो हजार रुपए कर रहे हैं ना, इसी को हम क्या बोलेंगे, इसी को हम बोलेंगे प्रेजेंट वैल्यू। ये क्या हो गया हमारा, ये हमारा बच्चे हो गया प्रेजेंट वैल्यू। ये बात आपको समझ में आई या नहीं आई, बताइए जरा, कोई डाउट? क्लियर है? चलिए अब एक एग्जांपल लेते हैं, इसी क्वेश्चन को मैं सॉल्व करके दिखाता हूं आपको। पहले आप बेसिक को समझ लीजिए। पता नहीं कितने का है जी क्वेश्चन मार्क। सवाल मेरा क्या है, इसी सवाल को रिपीट कर रहा हूं कि हर साल दस परसेंट का इंक्रीमेंट होता है, कुछ इस तरीके से हुआ, बात समझे, हर साल दस परसेंट का इंक्रीमेंट होता है, तो फिर ये फिगर बड़ा हो गया, और फिर उसके बाद दस परसेंट का दोबारा से इंक्रीमेंट हो गया, ये फिगर और बड़ा हो गया, और इस बड़ा होने के साथ साथ ये कितना हो गया, तेरह सौ इकतीस का ये फिगर आपका हो गया। तो कोई एक आर्टिकल है, इसमें हर साल टेन परसेंट का इंक्रीमेंट होता है, तो तीन बार ऐसा इंक्रीमेंट होने के बाद तो तेरह सौ इकतीस का हो जाता है, तो इंक्रीमेंट होने से पहले कितने का था। अगर आप इस सवाल को सॉल्व करते हैं तो जनरली कैसे सॉल्व करेंगे, आप जानते हैं कि हर चीज अपने आप में अपने आप में परसेंटेज के फॉर्म में कितना होता है। कोई भी चीज अपने आप में परसेंटेज के फॉर्म में हंड्रेड होता है, कोई भी चीज हंड्रेड परसेंट होगा। आप ये जो अपने आप उस समय हुआ करता था ये सौ परसेंट था, ये अपने आप में जब था सौ परसेंट, ये भी सौ परसेंट, और ये भी आज अपने आप में क्या है, सौ परसेंट है। तो देखिए क्या हुआ, ये अपने आप में सौ परसेंट होगा, तो इसमें दस परसेंट इंक्रीमेंट करने के बाद ये बना। हाँ मैं मानता हूं कि ये अपने आप में सौ परसेंट है, लेकिन इसके लिए क्या है, ये क्या कहेगा, ये कहेगा कि भैया मुझ में दस परसेंट बढ़ोतरी होने के बाद आप बने हो, तो मैं तो सौ परसेंट था, तो मुझ में दस परसेंट की बढ़ोतरी हुई तो आप बने। तो ये तो कहेगा भैया मेरे तो आप एक सौ दस परसेंट हो गए, क्योंकि मुझ में दस परसेंट ऐड होने के बाद आप बने हो, मैं सौ परसेंट था, फिर मुझ में दस परसेंट ऐड हुआ, फिर आप बने, तो आप मेरे तो एक सौ दस परसेंट हुए ना। तो इस फिगर के लिए क्या है ये, इसके लिए क्या है, इसके लिए ये एक सौ दस परसेंट है।
क्लियर है? तो इसका एक परसेंट आ जाएगा इस फिगर का, इसका एक परसेंट आ गया तो इसका टोटल कितना होगा, इंटू हंड्रेड कर देते हैं। बात समझे? तो सॉल्व करेंगे तो आपका कितना आ रहा है, बारह सौ दस आ रहा है। सिमिलर इसमें टेन परसेंट इंक्रीमेंट करने का दिए बना, तो इसके लिए क्या होगा, इसके लिए तो एक सौ दस परसेंट होगा ना, तो एक सौ दस से भाग करेंगे, इसका वन परसेंट आएगा, इंटू हंड्रेड कर देते हैं, तो ये क्या आ जाएगा, ये ग्यारह सौ आ जाएगा। और इसमें दस परसेंट इंक्रीमेंट करने का दिए बना, तो इसके लिए क्या है, ये इसके लिए दस परसेंट और इंटू हंड्रेड करेंगे तो क्या आ जाएगा आपका थाउजेंड। तो हमने क्या निकाल लिया, हमने यहाँ पर थाउजेंड इसका जो है प्रेजेंट वैल्यू हमने यहाँ पर निकाल लिया। क्लियर है जी, समझे? तो पहले आपको पता होना चाहिए प्रेजेंट वैल्यू क्या है और फ्यूचर वैल्यू क्या है। क्लियर है? खैर एग्जाम में कैसे करेंगे वो तरीका मैं दूंगा, वो फॉर्मूला मैं आपको दूंगा, उस बात को भी आप समझेंगे अच्छे से। ठीक है जी, पहले बताइए ये चीजें क्लियर है आपको कि प्रेजेंट वैल्यू क्या है। अब अगर मैं इसी चीज को अगर मैं ऐसे लिख दूं, जरा समझिए इस चीज को, क्या तेरह सौ इकतीस मल्टीप्लाई बाय क्या हुआ पहले हंड्रेड अपॉन वन टेन। ऐसा क्यों करा, लॉजिक समझ में आया आपको? क्योंकि ये तेरह सौ इकतीस अपने प्रीवियस वैल्यू का वन टेन परसेंट है, तो वन टेन से डिवाइड कर रहा हूं, प्रीवियस का वन परसेंट आएगा, इंटू हंड्रेड करूंगा, प्रीवियस वैल्यू कंप्लीट आ जाएगी। Then again मैं करूंगा, सॉल्व करने के बाद मैं बारह सौ दस ले आऊं या मैं सॉल्व नहीं करके इसको एज it is छोड़ देता हूं, तब भी इसका मतलब होगा ये बारह सौ दस ही है। अब दोबारा से उसमें वो बारह सौ दस भी प्रीवियस वैल्यू का वन टेन परसेंट है, तो दोबारा से वन टेन से डिवाइड करूंगा, हंड्रेड से मल्टीप्लाई करूंगा। इस तरीके से मैं वन टेन से डिवाइड करूंगा। वही चीज जो प्रोसेस स्टेप बाय स्टेप कर रहा था उसको मैंने एक साथ लिख दिया। क्या मैं ऐसा कर सकता हूं? अब सॉल्व करेंगे तो आपके पास में क्या रिजल्ट आया, थाउजेंड रुपीज। पहले समझाइए, पहले कंसेप्ट समझ लीजिए क्या है। अब बेसिकली ये हो क्या रहा है, ये तो बेसिकली अगर मैं क्वेश्चन बनाऊं कि कोई एक प्रिंसिपल है जो कि तीन साल बाद ten percent rate of compounded interest से, तीन एनुअल इंटरेस्ट से तीन साल बाद तेरह सौ इकतीस हो गया, तो प्रिंसिपल क्या है? तो सवाल ये भी बन सकता था ना, मेरी बात समझिएगा, सवाल ये बन सकता है ना आपका प्रिंसिपल क्या है। देखिएगा, आप कह सकते हो amount equals to principal bracket one plus R by hundred raise to power n. बात समझे, मुझे प्रिंसिपल निकालना है। क्लियर है जी? तो प्रिंसिपल निकालने के लिए क्या होगा, principal equals to amount upon में क्या चला जाएगा, one upon R by hundred जाएगा या नहीं जाएगा, रेज टू पावर एन जाएगा या नहीं जाएगा, बताइए जरा, जाएगा। क्लियर है? और आप इसको जरा सॉल्व करेंगे तो प्रिंसिपल इक्वल्स टू अमाउंट, और इसको अगर आप ऊपर लिखेंगे तो आपको पता है कि अगर आप किसी भी चीज को न्यूमरेटर को डिनोमिनेटर या डिनोमिनेटर को न्यूमरेटर कर देते हो तो फिर उसकी पावर क्या हो जाती है, पावर का साइन चेंज हो जाता है। तो एन है तो पावर क्या हो जाएगा, माइनस एन हो जाएगा। मेरी बात समझे बेटा, एक बार ध्यान रखिएगा, एक बटा पांच को अगर पांच को ऊपर लिखोगे तो फिर पांच की पावर माइनस एक हो जाएगी, पावर का साइन चेंज हो जाता है। क्लियर है जी, ये बात समझे या नहीं समझे? इसलिए यहां पर आपके पास में फॉर्मूला क्या बना उस बात को समझिएगा।
Thus the present value of the S, S मतलब अमाउंट होता है, due in n periods, hence the rate I per period is given by. तो प्रिंसिपल कैसे निकालोगे? प्रिंसिपल आप निकालोगे, प्रिंसिपल इक्वल्स टू अमाउंट क्या है, एस है, वन प्लस रेट, मतलब ये आई आपका डेसिमल में, रेट ऑफ इंटरेस्ट किसमें होता है, डेसिमल में होता है, पावर और माइनस एन, ये यूज होगा, ठीक है। और जब कंटिन्यूसली वाला आएगा तो कंटिन्यूसली में आपको पता है ना क्या होता था, कंटिन्यूसली में याद है आपको, S equals to P into E raise to power R into T, last class से पढ़ा ना। तो यहां पर क्या होगा, यहां प्रिंसिपल अगर आप निकालते हो तो सिमिलर वैसे ही सॉल्व करेंगे, तो ये आपका amount R raise to power E raise to power minus R into T, minus R into T, clear है जी। तो दो चीजें हमारे पास में, एक तो प्रिंसिपल की वैल्यू है S bracket one plus I raise to power minus N, और एक एस मतलब अमाउंट इनटू में e raise to power minus, मतलब यहाँ पर बस पावर दो चीज चेंज हो जाएगा, जो पहले था फॉर्मूला वही है, बस पावर नेगेटिव हो जाएगी, और यहाँ पर आपका पहले प्रिंसिपल प्रिंसिपल होता था, यहाँ अमाउंट हो गया, यहाँ पर प्रिंसिपल आ गया। क्यों हुआ, पीछे से मैंने बताया है आपको, क्योंकि अगर आप इसको पहले हम क्या कर रहे थे, हम अमाउंट इक्वल्स टू ये तो लिख रहे थे principal into e raise to power R into T, तो प्रिंसिपल निकालोगे तो ये भी अमाउंट अब ई आर टी हो जाएगा, ऊपर लेकर आओगे तो अमाउंट इनटू पावर माइनस में हो जाएगी ना। तो उसी तरीके से पहले आप ये दो फॉर्मूले को समझ गए, अगर समझ गए तो सवाल पे को समझते हैं, फिर हम क्वेश्चन को देखते हैं क्वेश्चन कैसे आएगा। जैसे मान लो एक छोटा सा क्वेश्चन लेते हैं ये, हाँ जी, इस क्वेश्चन को देखिए, क्या find the present value of rate five hundred rupees, present value पांच सौ का लेना है, due ten years, hence the rate of interest ten percent is compounded. सवाल ये है सिंपल सा कि भाई साहब प्रिंसिपल तो आपको प्रेजेंट वैल्यू बतानी है, ये सवाल है, ठीक है। आपने अपने इस पैसे को कितने साल के लिए छोड़ दिया, दस साल के लिए छोड़ दिया, और किस रेट ऑफ इंटरेस्ट पे छोड़ दिया आपने, इसको दस परसेंट रेट ऑफ इंटरेस्ट पे छोड़ दिया पर एनम is compounded. अब अगर इसको मैं ये rate of interest per annum है, अगर half yearly rate of interest होगा तो क्या होगा, तो प्रेजेंट वैल्यू क्या होगी अगर हाफ ईयरली होगा तो। तो सबसे पहले हम फर्स्ट क्वेश्चन का आंसर देते हैं। हाफ ईयरली का मतलब क्या हुआ, हाफ ईयरली का मतलब ये हुआ कि आपके पास में एन आपका यहां पर क्या यूज होगा, पहले तो एनुअली होगा ना पहला क्वेश्चन, तो ten percent compounded, first half yearly, second continuously, अच्छा ये सवाल है, चलिए ठीक है इसको करते हैं। तो क्या हुआ, हाफ ईयरली आपके आपके पास में होगा, तो क्या हो गया सिक्स मंथ। तो यहाँ रेट ऑफ इंटरेस्ट क्या होगा आपका, रेट ऑफ इंटरेस्ट आपका पांच परसेंट हो जाएगा। क्लियर है। और दस साल में अगर बात करें तो एन की वैल्यू क्या हो जाएगी, एन की वैल्यू आपकी ट्वेंटी हो जाएगी। अब आपको क्या निकालना है, अपना प्रिंसिपल निकालना है, तो वही प्रिंसिपल का फॉर्मूला आप लगाएंगे एस, क्योंकि कॉन्टिन्यूसली नहीं है ये हाफ ईयरली है, तो S one plus I, rate of interest क्या है पांच परसेंट, तो जीरो पॉइंट जीरो पांच यही हो गया ना रेट ऑफ इंटरेस्ट, और एन क्या हो जाएगा आपका ट्वेंटी हो जाएगा। सॉल्व करते हैं, प्रिंसिपल इक्वल्स टू अमाउंट क्या है आपका फाइव हंड्रेड है, और bracket one point zero five raise to power twenty, sorry minus twenty होगा ना, अमाउंट है माइनस ट्वेंटी होगा। क्लियर है जी। फॉर्मूला क्या होगा यहाँ पर इस केस में, वही फॉर्मूला मैं लिख दिया, माइनस ट्वेंटी हो जाएगा, पता है ना ट्वेंटी कैसे लगा। अब आप इसको सॉल्व करेंगे तो क्या है मेरे पास में, मेरे पास में है principal equals to five hundred raise to power one point zero five minus twenty. Clear है जी, बात समझे। तो अब आपके पास में क्या देखना है आपको कि वन पॉइंट जीरो फाइव आप सॉल्व कैसे होगा, सवाल ये है। तो इसको सॉल्व करने का तरीका तो ये है कि आपके पास में आपके जो है टेबल में प्रेजेंट वैल्यू की एक टेबल होती है, उस टेबल में आपको जो है ये वैल्यूज गिवन होगी, किसकी वैल्यू गिवन होगी, सिर्फ पांच परसेंट आपने अप्लाई करा ना, तो ये पांच परसेंट अप्लाई करा ना, तो पांच परसेंट का प्रेजेंट वैल्यू जब आपका एन बीस हो, आप अपने प्रेजेंट वैल्यू पे जाइए, वहां पे देखिए कि जो पांच percent rate of interest apply करा है ना, तो लिखा होगा ऊपर पांच परसेंट, तो पांच परसेंट का आप प्रेजेंट वैल्यू देखिएगा, उसमें एन आपको क्या देखना है बीस साल। लेकिन अब सवाल यह कि भैया पेपर में नहीं आए तो कैसे करेंगे, तो वो भी मैं आपको बता देता हूं। आपके पास कैलकुलेटर तो जरूर होगा, वो देखें। यहां पर आप एक काम कर सकते हैं, principal equals to five hundred, हाँ जी। अब आप यहां देखें कि आपके पास में one point zero five raise to power minus twenty है, तो आप कैसे कैलकुलेटर में करेंगे, तो सबसे पहले आपके पास में क्या वन पॉइंट जीरो फाइव है, देख ले, देख लीजिए भैया, दिख रहा है क्या, दिख रहा है नहीं दिख रहा है? मैं देखता हूं स्क्रीन पे दिख रहा है, हाँ वन पॉइंट क्या है जीरो फाइव है, तो वन पॉइंट जीरो फाइव को आपको, आपको क्या करना है यहां पर डिवाइड करना है, वन पॉइंट जीरो डिवाइड करना है। क्लियर है जी, डिवाइड करना है। डिवाइड के बाद आपको यहां पर नंबर स्टार्ट होगा, ये कितना है बीस, तो दो प्लस कर दो, बाईस बार करना है। अब आप कहोगे सर हम भूल गए तो बाईस बार, अरे यार इसको देखो ना आप, यहां पर बाईस होना चाहिए, यहां पर लिखा हुआ है ना, देखो ये देखो अपने कैलसी के कोने पे देखो आप, यहां पर यहां पर लिखा है ना one two three four five, counting यहां पे लिखी रहेगी, ठीक है, यहाँ वन लिखा हुआ है। तो मैं फिर से बताता हूं क्या करा मैंने, वन पॉइंट जीरो फाइव मुझे प्रेजेंट वैल्यू निकालनी है तो मैं डिवाइड करूंगा, और यहां पर एक लिखा है, यहां पे बीस है तो प्लस दो, बाईस बार करूंगा ऐसा, इक्वल का साइन दबाऊंगा मैं जब तक यहाँ पे बाईस नहीं आ जाता है। ये आ गया बाईस पे, तो क्या वैल्यू आई zero point three seven six eight, बस फोर डिजिट बहुत है। तो प्रिंसिपल इक्वल्स टू अगर मैं सॉल्व करता हूं यहां पर तो मेरे पास में क्या आ गया, multiply by five hundred, clear है। तो क्या आ गया one eighty eight point four four, ये मेरा क्या आ गया, ये मेरा प्रिंसिपल आ गया। बात समझी सी? तो आपको मैंने बिना किसी टेबल के, बिना किसी लॉग के मैंने बता दिया कि आप इसको किस तरीके से सॉल्व करेंगे। क्लियर है जी? कोई डाउट? जिसके पास भैया बुक नहीं है तो जी मैं होमवर्क में क्वेश्चन तो डाल ही रहा हूं, लास्ट क्लास में भी देखो मैंने डाला ही नहीं डाला उस एक्सरसाइज से होमवर्क क्वेश्चन। अब अगला क्या पूछ रहा है, कॉन्टिन्यूसली। तो कॉन्टिन्यूसली में क्या आप आंसर करेंगे, Principal equals to amount, principal equals to amount into E minus R, rate of interest क्या यूज करेंगे कॉन्टिन्यूसली, तो एन एम पूरा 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 रेट इंटरेस्ट यूज होता है, तो क्या होता है टेन और इनटू आपके पास में कितना हो गया टेन ईयर हंड्रेड, तो ये वन हो गया। तो अब आप क्या करेंगे यहाँ पर, ये ई का तो आपको टेबल से वैल्यू लेनी पड़ेगी, e raise to power minus one, क्योंकि ई की वैल्यू पॉजिटिव भी होती है पावर में, e raise to power negative भी वैल्यू गिवन होती है। रख कर करके आप यहाँ पे क्या करेंगे, डायरेक्ट अपना प्रिंसिपल आप फाइंड कर लेंगे।